Hi guys, welcome to the channel Physics 101। Physics 101 channel में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका physics टीचर Aman Singh. तो दोस्तों आज अपन पढ़ रहे हैं semiconductor का लेक्चर नंबर 3, जिसमें बच्चे मैं application of PN junction diode बताने वाला हूं। ठीक है, तो अपन पीएन जंक्शन पढ़ चुके थे, पीएन जंक्शन की फॉर्मेशन क्या होती है वो बता चुके थे, इफेक्ट ऑफ फॉरवर्ड बायस क्या होता है ये बता चुका हूँ, इफेक्ट ऑफ रिवर्स बायस क्या होता है ये बता चुका हूँ। अपन को ये पता है कि जब मैं फॉरवर्ड बायस करूँगा, मतलब पी टाइप semiconductor को हायर पोटेंशियल, बैटरी के हायर पोटेंशियल से अगर कनेक्ट करूंगा और एन टाइप को लोअर पोटेंशियल से कनेक्ट करूंगा तो diode फॉरवर्ड बायस हो जाएगा और फॉरवर्ड बायस में diode कंडक्टिंग होता है। रिवर्स बायस में हमने सुना देखा कि बच्चे जब अगर पी टाइप को अगर हम बैटरी के लोअर पोटेंशियल वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर दें और एन टाइप को बैटरी के हायर पोटेंशियल वाले टर्म से जोड़ दें, कनेक्शन से जोड़ दें, तो diode जो होगा वो अपना रिवर्स बायस मोड में चला जाएगा। किस में चला जाएगा? Reverse bias. और रिवर्स बायस में diode कैसा हो जाता है? Non conducting. Depletion width क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। बैरियर पोटेंशियल क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाती है उस रीजन की? बढ़ जाती है। इन फॉरवर्ड बायस अगर मैं बात करूं तो diode कंडक्टिंग हो जाता है, electric field in the region कम हो जाती है, पोटेंशियल बैरियर कम हो जाता है, डिप्लीशन विड्थ कम हो जाती है। तो ये effect of forward bias and reverse bias अपन देख चुके हैं। और आज के सेशन में आगे अपन इसके एप्लीकेशन, जिसमें आता है आपके rectifiers and special purpose diode that is called as Zener diode. तो जेनर के बारे में बात करेंगे और रेक्टिफायर्स के बारे में दोस्तों बात करने वाले हैं। कंफर्टेबल है बच्चा लोग? सब लोग कंफर्टेबल है तो लाइक कर दीजिए वीडियो को। और unacademy के पेड सब्सक्रिप्शन प्लस सब्सक्रिप्शन के बारे में मैं आप लोग को थोड़ा सा बता देता हूँ। पहले unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। जब आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपको मिलेंगी डेली लाइव क्लासेस, जिसमें टू वे इंटरेक्शन रहता है। आप टीचर से बात कर सकते हैं, अपने डाउट्स लाइव सेशन में पूछ सकते हैं, जिससे आपको बेटर क्लैरिटी और बेटर अंडरस्टैंडिंग सब्जेक्ट की और टॉपिक्स की डेवलप होगी। स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज होते हैं जो टॉपिक वाइज ऑर्गेनाइज रहते हैं, जिसको आप बच्चे रिवीजन के वक्त आपको कोई भी चीज़ टॉपिक देखना है तो वो हमेशा सेव रहता है, वहाँ से जाकर रिवाइज कर सकते हैं। लाइव टेस्ट एंड क्विजेज होते हैं जिनको देके आप अपने टॉपिक वाइज और part syllabus type wise and full syllabus type wise अगर आप टेस्ट देते हैं एंड क्विजेज देते हो तो अपनी परफॉर्मेंस को आप क्या कर पाएंगे, बेंचमार्क कर पाएंगे, इवेल्युएट कर पाएंगे।
और बच्चे मिल जाता है अनलिमिटेड एक्सेस। एक ही बार एक single subscription using code AS, जब आप सब्सक्रिप्शन ले रहे होंगे तो कोड ASLIVE use करिएगा। इस कोड से आप जब सब्सक्राइब करेंगे तो आपको मिल जाएगा बच्चे अनलिमिटेड एक्सेस। मतलब अगर आप jee की तैयारी कर रहे हैं तो physics केमिस्ट्री मैथमेटिक्स का पूरा एक्सेस मिल जाएगा, एंड अगर neet की तैयारी कर रहे हैं तो physics केमिस्ट्री बायोलॉजी, मतलब तीनों सब्जेक्ट के जितने भी टीचर्स हैं unacademy के प्लेटफॉर्म पे उन सभी लोगों की सारी पेड क्लासेस आप कर सकते हैं, सारे कोर्सेज को देख सकते हैं। और साथ ही साथ बच्चे unacademy ने आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लॉन्च कर दिया है, जिसमें आपको पर्सनल कोच प्रोवाइड कराए जाएंगे जो खुद एक टीचर होंगे। उन पर्सनल कोच से आपकी वीक में 2 मीटिंग्स होंगी 1 to 1, वो आपकी बात को समझेंगे, आपके रीडिंग पैटर्न को एनालाइज करके आपके जो टेस्ट में स्कोर्स आ रहे हैं उसके बेसिस में आपको पर्सनलाइज स्टडी प्लानर देंगे, टेस्ट एनालिसिस रिपोर्ट्स देंगे, और जो प्लस पे बेनिफिट्स थे तो वो तो मिल ही जाएंगे बच्चों। अगर मैं प्राइसिंग की बात कर दूँ तो जो नॉर्मल प्लस सब्सक्रिप्शन है उसकी 12 मंथ की फीस 38,500 है एंड 24 मंथ की फीस 56,000 है। अगर बच्चे यहाँ पे आप मेरा सब्सक्रिप्शन कोड, यहाँ पे have a referral code लिखा होगा, वहाँ पे अगर आप ASLIVE लिख देंगे, ASLIVE AS live लिख देंगे तो आपको वही 10% डिस्काउंट होकर फीस 34,650 की पड़ेगी एंड 24 मंथ की 50,400 की पड़ेगी। कंफर्टेबल है बच्चे। साथ ही साथ अगर मैं आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन की बात करूं तो 12 मंथ की 65,000 कॉस्टिंग है एंड 24 मंथ की 1 लाख कॉस्टिंग है। और अगर बच्चे मेरा सब्सक्रिप्शन कोड रेफरल कोड वाले प्रोसीड टू पे से पहले वहां पे अगर बच्चे आप ASLIVE लिख देंगे, ये मेरा रेफरल कोड है, आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। और आफ्टर 10% डिस्काउंट 12 मंथ की फीस आपको 58,500 पड़ जाएगी एंड 24 मंथ की फीस आपको 90,000 पड़ जाएगी। तो ये तो unacademy के बारे में था। अब बच्चे अपनी टॉपिक शुरू करते हैं, application of a junction diode as a rectifier. Application of a junction diode as a rectifier. तो समझते हैं पहले बात बच्चे, rectifier का काम क्या होता है, what is rectifier, पहले इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है और फिर इसका एप्लीकेशन देखेंगे। तो rectifier क्या होता है बच्चे, ये rectifier क्या होता है, एक डिवाइस होती है, device that convert AC to DC, that convert AC to DC। Rectifier बच्चे एक डिवाइस होती है, rectifier is a device that convert AC to DC। Rectifier एक डिवाइस होती है जो कि AC voltage को DC voltage में कन्वर्ट करती है। अब बात आती है कि भाई एक AC क्या होता है। AC ऐसा होता है जिसका वोल्टेज या करंट की डायरेक्शन चेंज होती रहे, मतलब अगर कभी पॉजिटिव साइड है तो नेगेटिव साइड भी आए, तो AC ऐसा होता है।
ये प्लस साइकिल भी आती है, माइनस साइकिल में आती है। अगर ये एक एसी है, अगर मैं डीसी की बात करूं तो डायरेक्ट करंट सर्किट जो होते हैं वो आइदर पॉजिटिव होगा और आइदर या तो नेगेटिव होगा। This is also DC, ये कांस्टेंट डीसी है, कांस्टेंट डीसी है। और इसी की जगह बच्चे अगर मैं एक ऐसा ग्राफ बना दूं करंट का, करंट वर्सेस टाइम ग्राफ, तो ये साइनोसॉइडल डीसी है, साइनोसॉइडल डीसी है, मतलब फ्लक्चुएटिंग डीसी। देखो इसमें सारी की सारी वैल्यू ऑफ करंट पॉजिटिव ही है, कभी भी निगेटिव नहीं गया। अगर plus minus plus minus plus minus alternatively आ रहे हैं तो ही इसको एसी कहेंगे आइदर, वरना ये भी क्या है बच्चे, डीसी है और ये एक कांस्टेंट डीसी है। कंफर्टेबल है। तो rectifier क्या होती है, एक डिवाइस होती है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट करती है। Rectifier क्या होता है बच्चे, एक डिवाइस होती है जो एक rectifier, इसमें इनपुट दिया, इसमें आउटपुट दिया। अगर बच्चे मैं इनपुट पे वोल्टेज सिग्नल ऐसा दे रहा हूं तो जो आउटपुट मिलेगा हमें rectifier से वो कुछ ऐसा मिलेगा। अगर इनपुट पे बच्चे मैंने वोल्टेज सिग्नल कुछ ऐसा फ्लक्चुएटिंग सा दिया तो आउटपुट पे हमें कुछ इस तरीके का मिलेगा। मतलब इनपुट पे अगर मैं प्लस माइनस प्लस माइनस दे रहा हूं तो आउटपुट हमें सिर्फ प्लस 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 वाली अगर साइकिल मिल रही है तो इसको मैं rectifier कह सकता हूं। तो इसको बच्चे मैं rectifier कह सकता हूं। तो rectifier का काम क्या होता है, एक ऑल्टरनेटिंग करंट को, एक ऑल्टरनेटिंग करंट को दोस्तों, एक ऑल्टरनेटिंग करंट को एक डायरेक्ट करंट में बदलना, एक एसी करंट को डीसी करंट का काम कन्वर्ट करने का काम क्या करता है बच्चे, एक rectifier करता है। कौन करता है बच्चे, एक rectifier करता है। अब इसमें दो तरीके के rectifier है अपने सिलेबस में, एक हाफ वेव rectifier एंड एक फुल वेव rectifier. एक हाफ वेव rectifier एंड एक फुल वेव rectifier. तो बच्चे सबसे पहले अपन समझते हैं किसको, half wave rectifier. Half wave rectifier को बच्चे समझाने से पहले, पढ़ाने से पहले मैं एक बात बता देता हूँ कि मान लो ये <clears throat> एक अपना पीएन जंक्शन diode है। क्या ये एक पीएन जंक्शन diode है? अगर बच्चे मैंने इस टर्मिनल पे पॉजिटिव दे दिया और इस पे नेगेटिव दे दिया तो diode क्या कहेंगे बच्चे, फॉरवर्ड बायस। कैसा होगा बच्चे, फॉरवर्ड बायस्ड। फॉरवर्ड बायस मतलब कंडक्टिंग, ये अपने थ्रू करंट को पास होने देगा, ये अपने थ्रू करंट को पास होने देगा। और यहीं अगर बच्चे मैंने इसी diode के इस साइड नेगेटिव और इस साइड पॉजिटिव कर दिया तो इसको बोल देते हैं रिवर्स बायस्ड। रिवर्स बायस्ड ये कैसा हो जाएगा, नॉन कंडक्टिंग, नॉन कंडक्टिंग। मतलब टेक्निकली सिर्फ बात यह है कि अगर बच्चे ये वाली साइड, अगर ये वाली साइड हायर पोटेंशियल और ये वाली साइड लोअर पोटेंशियल हुई तो कहेंगे फॉरवर्ड बायस, और इसमें diode कैसा होता है, कंडक्टिंग, करंट को पास होने देता है। और बच्चे अगर ये वाली साइड लोअर पोटेंशियल और ये वाली साइड अगर मैंने हायर पोटेंशियल कर दी, ये वाली साइड लोअर पोटेंशियल और ये वाली साइड अगर बच्चे मैंने हायर पोटेंशियल कर दी तो diode कैसा हो जाएगा, नॉन कंडक्टिंग हो जाएगा। तो diode कैसा हो जाएगा, नॉन कंडक्टिंग। अगर ये लोअर पोटेंशियल और ये हायर पोटेंशियल तो diode कैसा हो जाएगा, नॉन कंडक्टिंग। और ऐसे diode को अपन क्या कहते हैं, रिवर्स बायस कहते हैं। इस कंडीशन को क्या कहते हैं, रिवर्स बायस कंडीशन कहते हैं। और ऐसे में diode कैसा हो जाता है, नॉन कंडक्टिंग नेचर का हो जाता है। ये लोअर पोटेंशियल, ये हायर पोटेंशियल। इतनी बात क्लियर है, इतनी बात क्लियर है, इतनी बात क्लियर है। चलो अब ये अगर बात तुम्हें समझ में आ गई तो मैं आपको समझाता हूँ हाफ वेव rectifier का सर्किट। तो समझना, <clears throat> मैं हर एक पार्ट को अच्छे से समझाऊंगा, बताऊंगा और आपको क्लियर करूंगा। ये बच्चे एक एसी प्राइमरी सोर्स है और ये है अपना एक ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर को इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। ये ट्रांसफार्मर की प्राइमरी कॉइल्स, ये प्राइमरी कॉइल्स और ये कपल करके ये है सेकंड, ये जो तुम्हें ब्लू रेड बॉक्स में अब दिख रहा है, इस चीज को कहते हैं ट्रांसफार्मर। इस चीज को क्या कहते हैं, ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर का क्या काम होता है, वोल्टेज को आइदर लो करना या आइदर हाई करना। वोल्टेज को आइदर लो करना या वोल्टेज को आइदर हाई करना। ट्रांसफार्मर क्या करता है, लोअर वोल्टेज को या तो गिरा देता है, कम कर देता है या उठा देता है। जैसे एग्जाम्पल, जो आपके मोबाइल फोन्स होते हैं वो 2 वोल्ट, 3 वोल्ट, 4 वोल्ट पर काम करते हैं। घरों में जो सप्लाई आती है वो 220 वोल्ट आती है, लेकिन चार्जर लगा के उसको चार्ज कर लेते हो। तो चार्जर जो होता है आपका मोबाइल, उसको कभी तोड़ना, उसके अंदर एक ट्रांसफार्मर निकालता है। वो पहले क्या करता है, जो आपका 220 वोल्ट पे जो सप्लाई आ रही है उसको स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज करके हम 4 वोल्ट 5 वोल्ट जो भी हमारे मोबाइल के लिए चाहिए उतने वोल्टेज पे लेके आते हैं। उससे हम बैटरी को चार्ज करते हैं और फिर बैटरी काम करती है। ठीक है, हमने लॉट ऑफ बहुत सारे हमने डीसी डिवाइसेस देखे हैं और घरों में हमारे पास ऑल्टरनेटिंग एसी सोर्सेज आते हैं। जैसे मोबाइल भी एक डायरेक्ट करंट सर्किट है, इसमें जो बैटरी लगती है वो डीसी बैटरी लगती है और डीसी डिवाइसेस, बट फिर भी हम चार्जर से इसको जब चार्जर से कनेक्ट करते हैं तो वहाँ पे घरों में 220 वोल्ट एसी आ रहा होता है, हम यूज़ कर रहे होते हैं 4 या 5 वोल्ट का डीसी। तो that means आपका जो एक मोबाइल का चार्जर है उसमें एक rectifier सर्किट भी है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट कर रहा है, एक rectifier सर्किट भी है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट कर रहा है, और दूसरा एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर भी है जो 220 वोल्ट को 3, 4, 5 वोल्ट जो भी हमें चाहिए फ़ोन में उस वोल्टेज पे ला के दे रहा है। हर एक जो तुम्हारा चार्जिंग डिवाइसेस होती है, हर एक जो चार्जिंग डिवाइसेस होती है उसमें एक ट्रांसफार्मर और एक rectifier सर्किट जरूर होता ही होता है। जैसे अगर मैं लैपटॉप्स की मैं बात करूँ तो लैपटॉप का भी देखो डायरेक्ट कभी नहीं आता कि तार आया और घुस गया।
बीच में एक इतना बड़ा सा बॉक्स टाइप का स्ट्रक्चर होता है। वो बॉक्स टाइप स्ट्रक्चर में बच्चे क्या होता है, बच्चे ट्रांसफार्मर होते हैं और rectifier सर्किट्स होते हैं। ट्रांसफार्मर का काम क्या करता है, घरों में जो 220 वोल्ट की सप्लाई आ रही है उसको स्टेप डाउन करते हैं। उसको क्या करते हैं, स्टेप डाउन करते हैं। जैसे मान लो लैपटॉप्स जो होते हैं जनरली देखा करो 19.2 वोल्ट्स लिखा होता है, मतलब लैपटॉप के लिए हमें वोल्टेज कितना चाहिए, 19.2 वोल्ट्स चाहिए। तो 19 पहले 220 वोल्ट को 19.2 वोल्ट्स पे लेके आता है कौन, ट्रांसफार्मर। अब वो लेकिन है तो अभी भी एसी। अब वो ट्रांसफार्मर के बाद जो आउटपुट मिल रहा है उसको हम दे देते हैं rectifier सर्किट में। Rectifier क्या कर देता है, उस एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देता है। अब हमारे पास लैपटॉप के लिए मिला 19.2 वोल्ट का डीसी वोल्ट, और हम जो भी नॉर्मल छोटी डिवाइसेस होती है उसमें हम डीसी वोल्टेज ही यूज़ कर रहे होते हैं, एसी से नहीं यूज़ कर रहे। इसीलिए तुम कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस देखो उसका जो चार्जर आता है वो एक सिंपल वायर नहीं होता, बीच में एक बॉक्स टाइप स्ट्रक्चर जरूर मिलेगा। उस बॉक्स में ये सर्किट होते हैं, मेजरली एक ट्रांसफार्मर और एक rectifier सर्किट होता ही होता है। किसी भी तुम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को देख लो, क्योंकि मोस्टली इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस आपकी जो चलती हैं वो डीसी पे चलती हैं, और जो अपन को पावर सप्लाई आ रही है वो कैसी आ रही है बच्चे, ऑल्टरनेटिंग। मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, तुम ये नहीं कहते सर फ्रिज, मेरा मतलब समझ गए होगे, मोबाइल फ़ोन आप ले लो या फिर क्या कहते हैं आपके लैपटॉप्स ले लो, जो गैजेट्स अपन यूज़ करते हैं, टेक्निकली अगर स्पीकिंग बात करूं तो जो गैजेट्स यूज़ करते हैं वो मोस्टली कैसे होते हैं बच्चे, डीसी डिवाइसेस होती है। तो उसमें ट्रांसफार्मर से पहले स्टेप डाउन करते हैं और फिर rectifier सर्किट लगा के हम उसको एसी को डीसी में कन्वर्ट कर लेते हैं। कंफर्टेबल है बच्चा लोग, कंफर्टेबल है? तो this was the primary circuit and this is the secondary circuit, ठीक है। तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज करके हमने इसको छोटा कर लिया। अब मैं बात करूंगा, फिर मैंने यहाँ पे लगाया एक diode. क्या लगाया, एक diode. मैं इसको पहले एक फ्रेश स्लाइड पे अच्छे से बड़े से समझा देता हूँ, बड़े सर्किट में। <clears throat> तो सबसे पहले हमने क्या किया बच्चे, ये अपने पास एक एसी सर्किट थी, ये ट्रांसफार्मर का सर्किट डायग्राम होता है, समझ रहे हो। जैसे वोल्ट मीटर को आप वोल्टेज से ऐसे रिप्रेजेंट करते हो, रजिस्टर को इस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हो, इसी तरह ट्रांसफार्मर को इस सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है। अब हमने क्या किया, यहां पे एक लगा दिया diode, यहां पे एक पीएन जंक्शन diode लगा दिया, और ये अपना लोड रेजिस्टेंस जिस पे हमें चाहिए था, ये अपना लोड रेजिस्टेंस, इसके अक्रॉस हम we output देख रहे हैं। कंफर्टेबल है? तो देखो बच्चे, अगर हमने एसी करंट दी, हमने एसी सैंपल दिया, तो मान लो हमने एसी सैंपल दिया ये, <clears throat> Plus minus plus minus plus minus alternative, ये सोर्स आ रहा है। तो ट्रांसफार्मर इसमें कोई चेंज नहीं करेगा, एग्जैक्टली सेम फेज में पहुंचा देगा, बस पोटेंशियल अगर ये 220 वोल्ट होगा तो 20 वोल्ट जो भी जितना चाहिए होगा उतना यहाँ पे डाउन करके दे देगा। तो यहाँ पे पहले जो साइकिल मिलेगी वो एग्जैक्टली सेम साइकिल मिलेगी, बस with the lower voltage levels, plus minus plus minus plus minus, comfortable है। तो plus minus plus minus plus minus plus minus alternate चलेंगे। तो पहली फर्स्ट साइकिल में देखूं तो ये क्या आया, पॉजिटिव। तो पहले यहां आया पॉजिटिव और यहां क्या आएगा, नेगेटिव। अगर ये हायर पोटेंशियल तो ये लोअर पोटेंशियल। तो ये diode कैसा हो गया, अगर इस साइड पर पॉजिटिव कनेक्टेड है तो ये diode कैसा हो गया बच्चे, फॉरवर्ड बायस। फॉरवर्ड बायस तो ये कैसा हो जाएगा, कंडक्टिंग हो जाएगा, और कंडक्टिंग हो जाएगा तो जो हमें आउटपुट मिलेगा फिर ये मिल जाएगा। इतनी साइकिल की हमने बात कर ली, यहां से लेके यहां तक ये दिख रहा है, जितनी साइकिल की हमने बात कर ली उसको हम व्हाइट बना दे रहे हैं। इस साइकिल में diode क्योंकि पोटेंशियल पॉजिटिव है तो यहां क्या आएगा, पॉजिटिव। तो ये आ गया हमें diode कंडक्टिंग हो गया। अब जैसे ही निगेटिव साइकिल आई, ये नीचे वाली, ये निगेटिव साइकिल आई नीचे वाली, तो यहां पे अब क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। अगर ये माइनस आ जाएगा तो ये कैसा हो जाएगा, रिवर्स बायस। रिवर्स बायस को आरबी से लिख दे रहा, और रिवर्स बायस में diode कैसा हो जाएगा, नॉन कंडक्टिंग। रिवर्स बायस में diode कैसा हो जाएगा, नॉन कंडक्टिंग। और diode नॉन कंडक्टिंग हो जाएगा तो कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा, कोई करंट फ्लो नहीं करेगा, that means यहां पे आउटपुट क्या मिलेगा, जीरो। अगेन जब पॉजिटिव साइकिल आएगी, अगेन यहां पे क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। जैसे ही पॉजिटिव साइकिल आई तो यहां पे क्या आ गया, हायर पोटेंशियल, पॉजिटिव पोटेंशियल आ गया। तो अगेन diode कैसा हो जाएगा, फॉरवर्ड बायस। फॉरवर्ड बायस हो जाएगा तो करंट फ्लो कर जाएगी, तो जैसी करंट थी वैसी ही एग्जैक्टली फ्लो कर जाएगी, तो अगेन आउटपुट मिल जाएगा, फिर जीरो। तो हमें ऑल्टरनेटिवली जितने भी माइनस वाले थे, जितने भी माइनस वाले थे वो क्या हो गए बच्चे, रिवर्स बायस कंडीशन होने की वजह से क्लिप आउट हो गए, खत्म हो गए, काट के निकाल दिए गए। तो हमें जो आउटपुट मिल रहा है उसमें सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू मिल रही है, आउटपुट में सिर्फ हमें पॉजिटिव वैल्यू ही मिल रही है, जो ऊपर वाला पार्ट था सिर्फ वही मिल रहा है। Because जैसे ही निगेटिव साइकिल आती है diode कैसा हो जाता है, रिवर्स बायस। रिवर्स बायस मतलब नॉन कंडक्टिंग, नॉन कंडक्टिंग मतलब करंट फ्लो ही नहीं किया, मतलब करंट की वैल्यू कितनी मिलेगी उस ड्यूरेशन में, जीरो। जब तक निगेटिव साइकिल चलेगी तब तक करंट क्या मिलेगी, जीरो। वापस से जैसे ही पॉजिटिव साइकिल आई तो क्या मिल जाएगा, एक पॉजिटिव वैल्यू आ जाएगी। चूंकि बेटा देखो ये पूरी वेव में से आधी तो काट के, जितनी भी निगेटिव थी, निगेटिव वाला पार्ट था वो तो काट के निकाल दे रहा है, that's why it is called as half wave rectifier. Half wave समझे क्यों बोला, हाफ वेव क्यों बोला, समझ में आया क्यों? क्योंकि आधे वेव के अपना जो भी इनपुट सिग्नल दे रहे हैं, इनपुट अल्टरनेटिंग करंट दे रहे हैं, उसके आधे पार्ट को तो ये काट के खलास कर दे रहा है, खत्म कर दे रहा है, फिनिश कर दे रहा है। सिर्फ आधा ही पार्ट को फ्लो होने दे रहा है, आधे ही पार्ट को पास ऑन होने दे रहा है। That's why we call it as a half wave rectifier. इसकी वर्किंग समझ में आया? जब भी ऊपर पे पॉजिटिव टर्मिनल आएगा तो ये फॉरवर्ड बायस हो जाएगा, कंडक्टिंग, जो भी आउटपुट है वो as it is current flow हो जाएगी। जैसे ही बच्चे यहाँ निगेटिव साइकिल आई, ये कैसा, यहाँ निगेटिव साइन आएगा, निगेटिव मतलब पीएन जंक्शन कैसा हो गया, रिवर्स बायस। रिवर्स बायस में diode कैसा हो जाता है, नॉन कंडक्टिंग, और नॉन कंडक्टिंग होने की वजह से यहाँ से कोई भी करंट फ्लो नहीं करता। तो इस तरह से ऑल्टरनेटिव प्लस प्लस आते हैं, माइनस माइनस वाले खत्म, गायब हो जाते हैं। तो पूरी वेव में से सिर्फ आधा क्या कहते हैं मिलता है, इसलिए इसका हाफ कहते हैं। ड्रॉबैक क्या है भाई, आधा पार्ट इनपुट सिग्नल का वेस्ट चला जा रहा है, खत्म हो जा रहा है, बर्बाद हो जा रहा है, तो इसकी एफिशिएंसी काफ़ी डाउन है। तो इनएफिशिएंट ट्रांसफार्मर है, इसलिए हम इसको यूज़ नहीं करते, लेकिन पढ़ते हैं। इनएफिशिएंट क्यों? क्योंकि हमें दिख रहा है भाई आधा पार्ट तुम काट के निकाल दे रहे हो, यूज़ ही नहीं कर पा रहे हम उसको। इतनी बात आई बच्चा लोग समझ में? <clears throat> इतनी बात आई समझ में हाफ वेव rectifier के लिए? जल्दी से कॉपी कर लो इसको, जल्दी से कॉपी कर लो। ट्रांसफार्मर का सर्किट रिप्रेजेंटेशन ये होता है, <clears throat> तो वो यही बना है। कंफर्टेबल है? ये बेसिकली आपका एक चार्जर, जो मोबाइल का चार्जर होता है उसका सिंपलिस्टिक डिजाइन है। फुल वेव rectifier बना दूंगा तो जो एक्चुअल चार्जर होता है वो डिजाइन मिल जाएगा। <clears throat> कोई पूछ दे हाफ वेव rectifier को हाफ वेव क्यों कहते हैं, बहुत सिंपल सी बात है, आधी वेव को काट के निकाल देता है, खत्म कर देता है, बर्बाद कर देता है। सिर्फ आधा ही पार्ट हम उसका यूज कर पाते हैं, that's why we called it as a half wave rectifier. Comfortable है बच्चा लोग? कंफर्टेबल है? आगे बढ़ जाऊं, एक नंबर बढ़िया से लाइक का बटन दबा दो। चलिए तो देखो वही ये diode है, प्राइमरी सर्किट में voltage positive negative positive negative दिए तुमने। पॉजिटिव साइकिल के लिए क्या होगा बच्चे, diode कंडक्टिंग होगा। diode कैसा होगा, फॉरवर्ड बायस्ड। इसके लिए क्या होगा बच्चे, रिवर्स बायस्ड, फिर again forward biased, again reverse कैसा हो जाएगा बच्चे, रिवर्स बायस्ड। तो बायसिंग चलती रहेगी, forward bias reverse bias, forward bias reverse bias. तो जैसे फॉरवर्ड बायस रिवर्स बायस आ रहे हैं, फॉरवर्ड बायस में कैसा हो गया कंडक्टिंग, रिवर्स बायस में कैसा हो गया जीरो, फिर फॉरवर्ड बायस में क्या हो गया कंडक्टिंग, फिर रिवर्स बायस में क्या हो गया जीरो। तो conducting zero, conducting zero, conducting zero, ठीक है। तो आउटपुट की अगर मैं इनपुट की बात करूँ तो plus minus plus minus plus minus मिलते रहेंगे, और अगर हम आउटपुट की बात करें तो हमें सिर्फ पॉजिटिव साइकिल्स मिलेंगे, नेगेटिव की जगह क्या मिलेगा जीरो, पॉजिटिव साइकिल्स मिलेंगे, नेगेटिव की जगह हमें क्या मिलेगा जीरो। तो क्या कहते हैं, this is voltage across the RL। तो लोड रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो वोल्टेज मिलेगा आउटपुट में, उसमें जो रिवर्स बायस वाला पार्ट है वो क्लिप आउट हो जाएगा, इसीलिए इसको हाफ वेव rectifier कहते हैं। कंफर्टेबल है? कंफर्टेबल है बच्चा लोग? <clears throat> अगर आप 12th CBSE exam देना है तो आपको ये डायग्राम भी बनाना पड़ेगा, इनपुट वोल्टेज भी बनाना पड़ेगा, आउटपुट वोल्टेज भी बनाना पड़ेगा और ये लिखना पड़ेगा during the positive first half, first during the cycle 1 the diode is forward bias and hence it is conducting, so the input will be transferred to the output. During the second cycle the diode will become the reverse bias. In reverse bias condition diode will be non-conducting, hence no current can flow through the diode and hence at output we will get the zero current. So in this way it will act as a <coughs> half wave rectifier. Why it is rectifier? Because in output side we are only getting the positive things, negative part we are not getting any negative part. हमें सिर्फ positive part मिल रहा है, negative part मिल ही नहीं रहा है। हाफ वेव क्यों कह रहे हैं? Because आधा वेव मिल रही है और आधी तो गायब कर दी गई है। इतनी बात कंफर्टेबल है बच्चा लोग, सब लोग? आगे बढ़ जाऊं। अब आता है फुल वेव rectifier. क्या चीज बच्चे? Full wave rectifier. तो ये है centre tapped full wave rectifier जो अपने एनसीईआरटी के हिसाब से सिलेबस में। दो तरीके के फुल वेव rectifier होते हैं, एक होता है bridge rectifier and centre tap. चूंकि एनसीईआरटी में सिर्फ सेंटर टैप दे रखा है तो हम सिर्फ सेंटर टैप के बारे में ही पढ़ेंगे और सेंटर टैप के बारे में ही एग्जाम में क्वेश्चन आएगा और अभी तक जो भी क्वेश्चन आए हैं वो सेंटर टैप्ड को लेके ही पूछे गए हैं। सेंटर टैप्ड का मतलब क्या है? ट्रांसफार्मर है ये, ट्रांसफार्मर के बीच से भी हमने एक इनपुट निकाल लिया। तो अब मैं समझाता हूँ कि भाई सेंटर टैप्ड ट्रांसफार्मर का मतलब क्या होता है। और ये कनेक्शन देखो, ये diode D1 है, ये D2 है। तो समझना बच्चे, यहाँ पे सबसे पहले मैं इसकी वर्किंग समझाता हूँ। इसकी वर्किंग अगर बच्चे आप लोग को समझनी है तो देखना, ये हमारे पास <clears throat> input signal था, हमने यहाँ पे दिया। जब हम इनपुट सिग्नल देंगे तो ट्रांसफार्मर का काम क्या है? सिर्फ वोल्टेज को स्टेप डाउन या स्टेप अप करना। हमने मान लिया कि भाई इधर नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है, इधर कम है, तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। तो यहाँ पे जो हमें diode से जस्ट पहले जो हमें वेव मिलेगी वो कुछ ऐसी मिलेगी, plus minus plus minus plus minus. Comfortable है। <clears throat> तो जब पॉजिटिव साइकिल होगी, तो बच्चे समझना यहां पे क्या होगा पहली साइकिल के लिए, for the first cycle, first second third fourth fifth sixth, हम पहले फर्स्ट के लिए बात कर रहे हैं। तो फर्स्ट साइकिल में यहां पे क्या आ जाएगा बच्चे? पॉजिटिव। क्या आ जाएगा? पॉजिटिव। यहां क्या आ जाएगा? निगेटिव। तो फर्स्ट साइकिल में D2 क्या हो जाएगा? मैं फर्स्ट साइकिल के लिए लिख दे रहा हूं, first cycle D1, diode D1 है ना, D1 कैसा हो गया? कंडक्टिंग।
conducting. दो diode लिख देते हैं, फुल वेव rectifier में दो diode लिखते हैं। D2 इसके जगह क्या है, D2 के पास क्या है, नेगेटिव। जब हमने पॉजिटिव साइकिल ली तो ये हायर पोटेंशियल, ये लोअर पोटेंशियल। तो diode D2 कैसा हो गया, नॉन कंडक्टिंग। नॉन कंडक्टिंग क्यों? क्योंकि ये हो गया रिवर्स बायस्ड और ये कैसा हो गया था, फॉरवर्ड बायस्ड। इतना कंफर्टेबल है बच्चा लोग को, एक फॉरवर्ड बायस हो गया और एक रिवर्स बायस हो गया। आगे बढ़ जाऊं, अब अगर एक ये फॉरवर्ड बायस हो गया, एक रिवर्स बायस, मतलब ये तो कंडक्ट करेगा और ये नॉन कंडक्ट नहीं करेगा। तो करंट का पाथ देखना, करंट का पाथ देखना ये इंपॉर्टेंट। अगर ये कंडक्ट करेगा तो देखो ये करंट ऐसे जाएगी, ऐसे गई, ऐसे गई रजिस्टर से और सेंटर टेप में यहाँ के मिल गए। तो क्या सर्किट पूरा हुए जा रहा है? भले ही D2 non conducting है, D2 non conducting है, बट क्या सर्किट कंप्लीट हुए जा रहा है? तो <clears throat> अपन लिख सकते हैं, इसके लिए during this cycle, during this cycle D1 is forward biased and D2 is reverse biased. D1 is forward biased, D1 is forward biased and D2 is reverse biased. D1 is forward biased and D2 is reverse biased. And so current will flow <coughs> through RL. RL कौन सा है? लोड रेजिस्टेंस, ये output, through D2 only, through D2 only. सिर्फ D2 की वजह से करंट मिलेगी हमको। किसकी वजह से करंट मिलेगी? D2 की वजह से करंट मिलेगी। Comfortable, sorry, through D1 only. D1 conducting है तो D1 के थ्रू करंट गई, D2 के थ्रू कुछ नहीं गया। ये एक ओपन सर्किट जैसा बिहेव करेगा। अब निगेटिव हाफ साइकिल की बात करते हैं। जैसे ही दोस्त यहाँ पे एक निगेटिव हाफ साइकिल आई माइनस, तो जैसे ही ये माइनस वाला, ये वाला टर्म, ये ब्लू वाला टर्म अगर मैं देखूं तो अब यहां माइनस आया, मतलब ये वाला टर्म निगेटिव पोटेंशियल पे हो चुका है और ये वाला हायर पोटेंशियल। तो अब फॉर साइकिल 2, अगर बच्चे मैं फॉर साइकिल 2 लिखूं, साइकिल 2 मतलब ये वाला पार्ट, ये दिख रहा है, ये वाली, इसको साइकिल 2 बोला। ये 1 थी, ये 2 है, ये 3 है, अगेन ये फोर्थ पार्ट है, ये फिफ्थ पार्ट है। तो सेकंड साइकिल के लिए बात कर रहा हूं, सेकंड साइकिल के लिए अगर बच्चे मैं बात करूं तो फॉर साइकिल 2 <clears throat> फॉर साइकिल 2 अगर बच्चे मैं बात करूं तो ये नीचे की तरफ आ रहा है, किधर आ रहा है बच्चे, नीचे की तरफ आ रहा है। तो ये वाला नेगेटिव वैल्यू आई, मतलब ये वाला माइनस होगा, अगर ये माइनस हुआ तो ये प्लस। तो D1 क्या हो जाएगा, अगर ये माइनस तो D1 कैसा हो गया बच्चे, रिवर्स बायस्ड। D1 कैसा हो गया, रिवर्स बायस। और यहां पॉजिटिव आ गया, मतलब देखो इसकी, इस diode की ये वाली साइड इससे जुड़ी है, इस diode की P side positive terminal से मिली जुड़ी है, मतलब इसको क्या कह देंगे, फॉरवर्ड बायस। तो D1 reverse bias हो गया और D2 कैसा हो जाएगा, फॉरवर्ड बायस। रिवर्स बायस मतलब क्या होता है, नॉन कंडक्टिंग, और फॉरवर्ड बायस मतलब कंडक्टिंग। इतनी बात क्लियर है। तो अब करंट का पाथ देखें, करंट का पाथ देखें दोस्तों। एक बात ध्यान रखना बच्चे, लोड रेजिस्टेंस के थ्रू अगर मैं करंट का पाथ मैंने ये वाली पहली साइकिल में बनाया तो करंट नीचे की तरफ जा रही थी फ्रॉम x to y। अब जब निगेटिव साइकिल के लिए मैं रेड कलर के इंक से बनाऊं, फॉर साइकिल 2 के लिए अगर मैं करंट का पाथ बनाऊं, अगर ये फॉरवर्ड बायस हुई तो करंट क्या इसके थ्रू ऐसे जाएगी, वापस से सर्किट कंप्लीट हो गया। देखो ऐसे निकली, जुई घूम के पहुंच गई, तो क्या वापस से सर्किट कंप्लीट होता दिख रहा है। अगेन अगर मैं करंट का एरो देखूं तो नीचे ही है, तो मतलब जो पहले हमें करंट का एरो दिख रहा था, करंट की डायरेक्शन दिख रही थी, सेकेंड साइकिल में भी एग्जैक्टली सेम करंट की डायरेक्शन ही मिल रही है। तो अपन लिख सकते हैं in this cycle current will flow through D2 only। जैसे फर्स्ट में D1 only था, सेकंड में क्या है D2 only. फिर अगेन अगली पॉजिटिव साइकिल आ जाएगी, फिर अगेन ये फॉरवर्ड बायस हो जाएगा तो ये ब्लू वाला पाथ मिलेगा, फिर निगेटिव साइकिल आएगी तो ये वाला फॉरवर्ड बायस हो जाएगा तो ये रेड वाला पाथ मिलेगा। और हमेशा करंट की डायरेक्शन नीचे की तरफ, मतलब एक यूनी डायरेक्शनल करंट मिल रही है, करंट की एक ही यूनी डायरेक्शनल वैल्यू मिल रही है। That means हमें कोई भी चीज हमें आउटपुट में खत्म होती नहीं दिख रही है। तो that means अगर बच्चे मैं एक फुल वेव rectifier की वर्किंग तुम्हें एक अच्छे तरीके से वापस से बना के दिखा दूं तो समझना बच्चे, ये एक ऑल्टरनेटिंग करंट सोर्स है, ये आपका ट्रांसफार्मर, ये आपका diode D1, ये diode D2, comfortable है। ये सेंटर टेपिंग कर दी, ये आपका लोड रेजिस्टेंस RL, कहीं भी बना दो कोई दिक्कत नहीं होती लोड रेजिस्टेंस को। <clears throat> Comfortable है। यहां पे आपने दे दिया ग्राउंड। अब देखना बच्चे, अगर मैं इनपुट बना रहा हूं तो जो हमें आउटपुट मिलेगा इसके अक्रॉस, हमने देखा दोनों ही बार में करंट की सेम ही डायरेक्शन थी, तो आउटपुट जो मिलेगा हमको वो कुछ इस तरीके का मिलेगा। ये वाली जो साइकिल मिलेगी पहली वाली, वो कब मिली थी? जब ये D1 की कंडक्टिंग था, और दूसरी किसके मिल रही थी? जब D2। तो ये D1 की वजह से, फिर ये D2 की वजह से, फिर ये D1 की वजह से, फिर ये D2 की वजह से, फिर ये D1 की। तो दो diode बना के पॉजिटिव हाफ साइकिल में diode D1 conducting है, निगेटिव हाफ साइकिल में D2 conducting है। तो इसकी वजह से ऑल्टरनेटिव हमें एक बार D1 की वजह से, एक D2 की वजह से, D1 की वजह से, D2 की वजह से। लेकिन इसमें सिर्फ सिंपल सी बात यह है कि कोई भी part of the current clip करके काट के निकाला नहीं जा रहा है। ये वाली भी साइकिल आ रही है और ये वाली भी आ रही है, मतलब कोई भी चीज का वेस्टेज नहीं हो रहा है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं? Full wave. पूरी की पूरी वेव मिलती है, बट सिर्फ पॉजिटिव साइकिल मिलती है इसलिए rectifier, पूरी मिल रही है इसलिए इसको बोल देते हैं full wave rectifier. Centre tapped क्यों कहते हैं? Because transformer पे सेंटर पे हम टैपिंग करके आउटपुट ले रहे होते हैं। कंफर्टेबल बच्चे? तो this is the systematic diagram of full wave rectifier. Full wave rectifier का काम क्या होता है? एसी को डीसी में कन्वर्ट करना। और फुल वेव क्यों कह रहे हैं? Because दो diode होने की वजह से एक बार एक पॉजिटिव साइकिल में, देखो जब पॉजिटिव साइकिल के लिए diode D1 conducting, जब निगेटिव साइकिल हुई तो यहाँ निगेटिव हुआ, लेकिन अगर यहाँ निगेटिव होगा तो ये हायर पोटेंशियल पे हुआ, तो ये अगर हायर पोटेंशियल तो ये कंडक्टिंग हुआ। तो एक बार D1 conducting, एक बार D2 conducting, फिर D1 D2 alternatively conducting होते रहते हैं। और दोनों की वजह से जब हमने करंट का पाथ बनाया तो हमें देखा दोनों की वजह से करंट का पाथ इस RL के अक्रॉस सेम डायरेक्शन में ही आया। तो मतलब करंट का पाथ इस RL के अक्रॉस कभी चेंज नहीं हो रहा, मतलब यूनिडायरेक्शनल करंट है और यूनिडायरेक्शनल करंट को ही अपन ऑल्टरनेटिंग करंट कहते हैं। तो this was all about the full wave rectifier. जल्दी से कॉपी कर लो बच्चा लोग, कॉपी कर लो, कॉपी कर लिया इसको।
इनपुट आउटपुट कॉपी कर लो, इनपुट आउटपुट को कॉपी कर लो बच्चा लोग। <clears throat> ठीक है, अब नई चीज आती है पीएन जंक्शन diode में, स्पेशल पर्पस। जैसे मैंने बताया था, इस नॉर्मल जो पीएन जंक्शन पढ़ते हैं उसको बोलते हैं जनरल पर्पस diode. समझना बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, इस पे एग्जाम में क्वेश्चन आने की चांसेस बहुत ज़्यादा है। <clears throat> ठीक है, इसको बोलते हैं जनरल पर्पस diode. ये एक जनरल पर्पस diode होता है, इसको बोलते हैं स्पेशल पर्पस diode. जेनर भी बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? ZENER, Zener diode. कुछ बेसिक से अंतर बताते हैं। सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन, इस पे डंडी सीधी होती है, इसमें डंडी थोड़ी सी हम घुमा देते हैं, तो इस तरह की डंडी दिख गई तो वो एक Zener diode है, और सिंपल एक स्ट्रेट लाइन दिख गई तो वो एक स्पेशल जनरल पर्पस diode है। <clears throat> ये जनरल पर्पस diode जो होते हैं ये कैसे होते हैं? Lightly doped. इसमें जो हम पी टाइप और एन टाइप बनाते हैं तो वो लाइटली डोप्ड होते हैं, बहुत ज़्यादा डोपिंग कंसंट्रेशन नहीं होती है पी और एन टाइप की। जो पीएन जंक्शन diode बनाते हैं नॉर्मल, उसमें पी टाइप और एन टाइप लाइटली डोप्ड होते हैं, लेकिन जब स्पेशल पर्पस diode बनाते हैं तो यहाँ पे ये जो होती है ये हाईली डोप्ड होती है, हाईली डोप्ड होती है। क्या होता है? हाईली डोप्ड होती है, बहुत ज़्यादा डोप्ड होती है। कंफर्टेबल है। हाईली डोप्ड होने की वजह से, डोपिंग कंसंट्रेशन बहुत होने की वजह से, सब समझाऊंगा अभी मैं बता रहा हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ कि तुम्हें बेसिक लेवल पे सिर्फ इतनी सी स्लाइड भी हुई तो भी तुम पूरे Zener diode की पूरी एक एक क्वेश्चन जो एग्जाम में आ सकता है सब सॉल्व कर सकते हो, अगर ये छोटी सी इंफॉर्मेशन भी तुम्हें ध्यान रहे। क्या स्पेशल पर्पस diode कहते हैं इसको? रिप्रेजेंटेशन ऐसा होता है, ये कैसा होता है? हाईली डोप्ड होता है, वो लाइटली डोप्ड होता है। हाईली डोप्ड की वजह से जो डिप्लीशन रीजन होती है, <clears throat> depletion reason वो कैसा आता है? Very thin.
वेरी थिन, बहुत पतली आती है। और यहाँ पे डिप्लीशन रीजन कैसी आती है, डिप्लीशन रीजन कैसे मिलती है, सफिशिएंटली थिक मिलती है, THICK, आपको सफिशिएंटली थिक मिलती है। डिप्लीशन रीजन कैसे मिलता है, सफिशिएंटली थिक मिलता है। और यहाँ कैसा मिलता है, थिन, बहुत पतला मिलता है, या सफिशिएंटली थिक, अच्छा खासा मोटा आपको मिलता है। सफिशिएंटली थिक मतलब बहुत मोटा नहीं होगा, as compare to Zener diode ये बहुत पतला होता है, तो इसके कंपैरिजन में तुम्हें थिक मिलता है। और तीसरी बात, it Burns, Burns मतलब जल जाता है। Once it go to reverse breakdown voltage, ये रिवर्स ब्रेकडाउन में एक बार चला गया तो बर्न हो जाता है। और स्पेशल पर्पस जंक्शन diode की बात करूं जेनर की, तो it do not burns, ये जलता नहीं है, it do not burns in reverse break down region, ये बर्न नहीं होता, जलता नहीं है, इसलिए हम रिवर्स ब्रेकडाउन रीजन में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको यूज़ नहीं कर सकते because ये जल जाता है, फूक जाता है। ये लास्ट लेक्चर में पीएन जंक्शन जब पढ़ाया था तो समझा दिया था। तो ये एक जनरल पर्पस diode और एक स्पेशल पर्पस diode का रिप्रेजेंटेशन और एक बेसिक लेवल पे जो अंतर है, डिफरेंस है, वो मैंने आप लोग को दोनों सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे बता दी। यहाँ पे मैंने ये दोनों चीज़ें आप लोगों को बता दी। कंफर्टेबल है? कंफर्टेबल है बच्चे? तो क्या बच्चे, in this section we shall discuss some devices which are basically junction diode but are developed for different application. ठीक है, <clears throat> तो special purpose PN junction diode में आता है अपना Zener diode. अब Zener diode क्या होता है, एनसीईआरटी में बहुत इंपॉर्टेंट लाइन लिखी है, मैं अंडरलाइन करा रहा हूँ, देखना। Zener diode is fabricated by, मैंने क्या बताया, heavily doping both P and N side. Doping कैसी होती है, heavily, very high doping of the junction. Due to this depletion region formed is very thin. Depletion region कैसी होती है, very thin, 10 to the power -6 meter, एक माइक्रोमीटर के ऑर्डर की डिप्लीशन विड्थ आती है, वेरी थिन, मैंने लिखवा दिया पहले ही। And the electric field of the junction is extremely high. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इस Zener diode में जो इलेक्ट्रिक फील्ड मिलती है वो बहुत हाई होती है, 5 into 10 to the power 6 volt per meter की। Even for a small reverse bias, for Small reverse bias about 5 volt. तुम्हें याद होगा जो नॉर्मल पीएन जंक्शन बताया था, एक जनरल पर्पस diode बताया था, उसके लिए मैंने बोला था ब्रेकडाउन वोल्टेज आता है 70-80 वोल्ट पे। स्लाइड में मैंने मार्क भी बनाया था और मैंने बताया था जो अपनी डिवाइसेस होती हैं उसमें 2 वोल्ट 4 वोल्ट 5 वोल्ट की बैटरी से काम कर रहे होते हैं, तो 5-8 वोल्ट की अगर बैटरी से काम कर रहे हैं तो 70-80 तो मिलेगा ही नहीं, तो इसलिए कभी वो रिवर्स ब्रेकडाउन में जाएगा ही नहीं। लेकिन कभी अगर गलती से एक बार रिवर्स ब्रेकडाउन में चला गया तो वो क्या हो जाएगा, बर्न, जल जाएगा, भुक से आवाज आएगी, और जलने के बाद उसको दोबारा यूज नहीं किया जा सकता। लेकिन उसका रिवर्स ब्रेकडाउन मिल कहाँ रहा है, 50, 70, 80 वोल्ट पे। यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इतनी ज्यादा ही पहले से इतनी स्ट्रांग होती है कि थोड़ा सा भी अगर तुमने रिवर्स बायस दे लिया 5 वोल्ट तक का, जो कि हम बैटरी से दे सकते हैं, ये रिवर्स ब्रेकडाउन में पहुंच जाएगा। लेकिन इसकी खास बात है कि ये जलता ही नहीं है, रिवर्स ब्रेकडाउन में नहीं जलता। इनफैक्ट जेनर का यूज ही सिर्फ रिवर्स में करते हैं, फॉरवर्ड के लिए जेनर का यूज नहीं करते। जेनर का यूज ही सिर्फ रिवर्स ब्रेकडाउन के लिए रीजन में ही करते हैं, और रिवर्स ब्रेकडाउन इसका बहुत इजीली मिल जाता है 5 वोल्ट पे। The IV current voltage, IV मतलब the current voltage characteristics of Zener diode is shown in figure. It is seen that when the applied reverse bias voltage reaches the breakdown voltage of the Zener diode, there is a large change in current. Note that after breakdown voltage Vz, a large change in the current can be produced. A large change in the current can be produced by almost insignificant. ये बहुत important line है, insignificant change in the reverse bias voltage. Biasing voltage में कोई भी चेंज नहीं होगा, लेकिन करंट में बहुत लार्ज चेंज कर सकते हैं। And this is the application of Zener diode. That's why Zener voltage remains constant. इसीलिए जो Zener diode use करते हैं, इसका जो यूज होता है वो क्या होता है, as a voltage stabilizer. एक वोल्टेज स्टेबलाइजर या वोल्टेज रेगुलेटर जैसा काम यूज करते हैं। देखो जेनर में क्या लिखा हुआ है कि रिवर्स ब्रेकडाउन में जाने के बाद, अभी आईवी कैरेक्टर्स दिखाऊंगा तो आपको पता चलेगा कि करंट बहुत बड़ी चेंज ले आओ, करंट में बहुत भयंकर चेंज है, लिखा भी हुआ है। The change in the current can be produced very a large change in the current, a large change in the current, एक बहुत बड़ा change in the current can be produced, a large change in the current can be produced by almost insignificant change in the reverse bias voltage. मतलब करंट में तो बहुत भयंकर चेंज लाए, लेकिन वोल्टेज में कद्दू कोई भी फर्क नहीं पड़ा। बहुत मतलब इनसिग्निफिकेंट, मतलब जो भी चेंज आया वो बिल्कुल भी सिग्निफिकेंट नहीं था, ऑब्जर्वेबल नहीं था। तो हम कह सकते हैं ना उसके अक्रॉस जो वोल्टेज रहा वो कांस्टेंट रहा। मतलब तुम कुछ भी फ्लक्चुएशंस लेके आओगे, करंट चेंज हो सकती है लेकिन वोल्टेज, तुमने कुछ भी इनपुट में या फिर आउट कुछ भी तुमने चेंजेस लाए, सर्किट के साथ छेड़खानी करी, उसके थ्रू करंट चेंज हो जाएगी, लेकिन जेनर के थ्रू जो वोल्टेज है वो कांस्टेंट रहेगा। इसीलिए कोई भी सेंसिटिव डिवाइसेस जो होती हैं, जो वोल्टेज सेंसिटिव डिवाइस होती है, थोड़े बहुत वोल्टेज के फ्लक्चुएशन पे जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस फूक सकती हैं, उसको हमेशा जेनर के पैरेलल में कनेक्ट किया जाता है। कैसे? जेनर के पैरेलल, because Zener के क्रॉस वोल्टेज फिक्स, तो उस डिवाइस के क्रॉस भी वोल्टेज फिक्स, तो कभी भी तुम कुछ भी चेंज लाओ करंट चेंज हो जाएगी, लेकिन जेनर के अक्रॉस वोल्टेज चेंज नहीं होगा। और जेनर के अक्रॉस अगर वोल्टेज चेंज नहीं हुआ तो वो एज अ वोल्टेज रेगुलेटर या वोल्टेज स्टेबलाइजर काम करता है। जेनर के अक्रॉस हमेशा कांस्टेंट वोल्टेज मिलता है, वोल्टेज रिमेन्स कांस्टेंट। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट थी कि जेनर का यूज कैसे करते हैं, एज अ वोल्टेज स्टेबलाइजर और वोल्टेज रेगुलेटर यूज करते हैं। तो ये जेनर का सिंबल मैंने बताया था, एक लाइन थोड़ी एरो के साथ बना देते हैं, स्ट्रेट लाइन होता है तो क्या होता है जनरल पर्पस, और वैसे एरो के साथ। तो देखो फॉरवर्ड बायस कैरेक्टरिस्टिक्स तो ऐसे देखो यहीं तक बनाई, आगे बनाई नहीं, क्यों? क्योंकि जेनर को कोई भी फॉरवर्ड बायस में नहीं बनाता, बहुत हाईली डोपिंग से बनते हैं। लेकिन अगर तुम रिवर्स बायस कैरेक्टरिस्टिक्स देखो तो ऑलमोस्ट सीधा वर्टिकल गया, जैसे ही रिवर्स बायसिंग में VZ पहुंचा, रिवर्स ब्रेकडाउन रीजन में पहुंचा, ये रिवर्स ब्रेकडाउन रीजन में पहुंचा तो करंट में ऑलमोस्ट मतलब भयंकर चेंज ले आओगे, लेकिन वोल्टेज टच से मस ना दाएं गया ना बाएं, वोल्टेज में कोई चेंजेस नहीं मिल रहे एक बार रिवर्स ब्रेकडाउन में। तो रिवर्स ब्रेकडाउन में पहुंचने के बाद इसके पास वोल्टेज क्या हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है। और इसी पार्ट का, चूंकि ये फूकता नहीं है, मैंने बताया ये फूकता नहीं है, ये फूकता नहीं है, वो वाला फूक जाता है, 70-80 वोल्ट लगा देते हो क्योंकि इतना हायर पोटेंशियल लगा दिया तो वो फूक जाता है। यहां पे होता क्या, अगर मैं बेसिकली बताऊं, फील्ड का ऑर्डर देखो 10 to the power 6 volt per metre है, और लगभग यही ऑर्डर होता है किसी सिलिकॉन इलिकन की आयनाइजेशन एनर्जी का। तो ये करता क्या, इतनी पहले से इतनी तगड़ी फील्ड होती ना, थोड़ी बहुत तुमने फील्ड रिवर्स बायस में और दिया तो ये लैटिस का ब्रेकडाउन नहीं करता। जो सिलिकॉन आयन है ना, जो उसके बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर चुके थे, जो स्टेबल थे, जो मूवमेंट नहीं कर पा रहे थे because bond formation में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बॉन्ड बना हुआ है, ये उस बॉन्ड को ही तोड़ देता है। वो जो वैलेंस क्या कहते हैं बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर रहा था ना इलेक्ट्रॉन्स को, कह रहा था तुम कहाँ बैठे हो खाली भैया, इतनी देर से आराम कर रहे हो, निकलो बाहर, तो उसको एनर्जी दे के फ्री करा लेता है। अब वो फ्री करा दिया, अब वो क्या कहते हैं जब उस बॉन्ड को तोड़ दिया या फिर उसके वैलेंस बॉन्ड को ही इलेक्ट्रॉन को निकाल लिया, तो अब वो अवेलेबल है किसके लिए बच्चे, कंडक्शन के लिए। तो जेनर में खास सबसे बड़ा फायदा क्या होता है, बेस रीजन थिन होने के लिए की वजह से एक बहुत स्ट्रॉन्ग फील्ड पहले से ही एग्जिस्ट कर रही होती है। तो थोड़ा बहुत भी अगर रिवर्स बायस तुमने वोल्टेज लगा दिया तो जो आयन क्या कहते हैं उसके एटम सिलिकॉन के जो क्या कहते हैं बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन होते हैं, जो वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन होते हैं, उन्हीं को उखाड़ देता है, उन्हीं को क्या कहते हैं वहां से बॉन्ड तोड़ के ब्रेक करके निकाल लेता है। अब वो जो इलेक्ट्रॉन्स है वो फ्री है मोशन करने के लिए, तो वो घूम सकते हैं, तो उसकी थ्रू हमें बहुत तगड़ा कंडक्शन मिल जाता है। तो जेनर के साथ क्या होता है बच्चे, जेनर के साथ क्या होता है, 5 वोल्ट, चूंकि अब देखो कोई लैटिस का ब्रेकडाउन नहीं हो रहा है, वैलेंस बैंड का इलेक्ट्रॉन ही तो निकाल रहा है, तो लैटिस वैसा ही है, लैटिस स्ट्रक्चर वैसा ही है, तो मतलब जला नहीं, मतलब कोई केमिकल चेंजेस नहीं आए, उसके स्ट्रक्चरल डिफॉर्मेशंस नहीं हुई, स्ट्रक्चर में कोई दिक्कत नहीं आई, तो वो हमें यूज़ कर सकते हैं। तो जेनर के साथ सबसे बड़ी बात, अच्छा फ़ायदा क्या होता है, एक तो ब्रेकडाउन बहुत जल्दी मिल जाता है, 5 वोल्ट। स्पेशल में कहाँ मिल जाता है 70-80 वोल्ट, ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में आ ही नहीं सकता। और हमने ब्रेकडाउन में मान लो ले भी गए एक बार को, तो diode क्या हो जाता है, फुक जाता है, जल जाता है, जलने के बाद उसको दोबारा यूज़ नहीं किया जा सकता। लेकिन ये इसमें ब्रेकडाउन कहाँ मिल जाता है, 5 वोल्ट पे ही मिल जाता है। 4-5 वोल्ट पे ही अगर तुम ब्रेकडाउन मिल जा रहा है, इतना तुम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में बैटरी लगा के काम, इतने पोटेंशियल तो हमें मिल भी सकता था, तो हमें मिल जाता है। तो हम क्या कर जाते हैं, अगर हमें इतना पोटेंशियल लगा के ब्रेकडाउन में पहुंच जाते हैं। और ब्रेकडाउन में जाने पे क्या होता है, क्या इसमें जैसे ये लैटिस भी तोड़ देता था, ये जल जाता था, क्या इसमें लैटिस टूटता है? नहीं, इसमें तो सिर्फ वैलेंस शेल का इलेक्ट्रॉन हाई इलेक्ट्रिक फील्ड होने की वजह से निकल बॉन्ड को तोड़ के बाहर आ जाता है, फ्री हो जाता है। तो वो वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन मिल जाती है। इस वजह से क्या होता है बच्चे, ये वो वाले इलेक्ट्रॉन कंडक्शन में, तो इसमें कोई स्ट्रक्चरल डिफॉर्मेशन नहीं आता है, जलता फूकता नहीं है, और ये जलता फूकता नहीं है तो इसके वजह से इसको हम यूज़ कर सकते हैं, कभी बार बार यूज़ कर सकते हैं। और रिवर्स बायस में जाने के बाद हमने इसकी आईवी कैरेक्टरिस्टिक देखी, ऑलमोस्ट वर्टिकल लाइन दिख रही है, मतलब वोल्टेज क्या मिल रहा है, कांस्टेंट। और अगर वोल्टेज कांस्टेंट मिल रहा है तो इसको कैसे यूज़ करते हैं, Zener is used as a voltage regulator, as a voltage regulator. अब मैं आपको एक समरी देने वाला हूं Zener diode की, इंपॉर्टेंट समरी, जिसके बाहर मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि कभी कोई क्वेश्चन आ ही नहीं सकता, ना jee mains के एग्जाम में ना neet के एग्जाम में आ ही नहीं सकता। सिर्फ देखो पूरी एनसीईआरटी की थ्योरी पढ़ के जो इंपॉर्टेंट, जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट जो जिस पे क्वेश्चन बन सकते थे वो सारे पॉइंट मैं Zener diode को लेके यहाँ पे लिखने वाला हूँ। <clears throat> चलिए, Zener diode is formed by heavily doping. पहला point, heavily doping P and N side. P और N side दोनों कैसे होते हैं, हैवीली डोप। <clears throat> अगला point, base region is very thin. तीसरा पॉइंट, <clears throat> electric field inside, sorry, the depletion region, inside the depletion region is very small. Electric field inside the depletion region is very small. Electric field inside the depletion region is very small. Electric field inside the depletion region is very small. Electric field inside the depletion region is very small. Electric field कैसी होती है बच्चे? Very small होती है। कैसी होती है बच्चे? Is very small. इतनी बात कंफर्टेबल है, इतनी बात कंफर्टेबल है। Base region is very thin, Zener diode is formed by heavily doping P और N side. Base region is very thin, electric field inside the depletion region is very small. तीसरी बात कर लेते हैं अपन, electric field inside the depletion region is very small नहीं, ओ ओ ओ हे भगवान, is very high, is very high. कितनी होती है इलेक्ट्रिक फील्ड? होती है अप्रोक्सीमेटली 5 into 10 to the power 6 volt per metre के ऑर्डर की। कंफर्टेबल है बच्चा? तीसरी चौथी बात, reverse break down voltage is small, reverse break down voltage is small. कितने के बाद होता है? अप्रोक्सीमेट 5 वोल्ट के आसपास का होता है। अप्रोक्सीमेट किससे कितने वोल्ट के आसपास का होता है बच्चे? 5 वोल्ट के आसपास का होता है। अगला point, it can be used in reverse breakdown region. It can be used in reverse breakdown region. It can be used in breakdown region as diode is not burnt. Reverse burn, एक जो जनरल पर्पस diode होता है वो ब्रेकडाउन रीजन में जल जाता है, ये नहीं जलता है। कंफर्टेबल है, कंफर्टेबल है। <clears throat> और इस ब्रेकडाउन, इसके ब्रेकडाउन को बोलते हैं जेनर ब्रेकडाउन। क्या कहते हैं? Zener breakdown. अब तुमसे कोई पूछ दे जेनर ब्रेकडाउन में होता क्या है, तो तुम बोल दोगे electrons of valence shell, electrons of valence shell get free. जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वैलेंस शेल के वो ही फ्री हो जाते हैं। और <clears throat> पांचवी बात, it is used as voltage Regulator, voltage regulator, because जब इसको यूज करते हैं, जो इसको यूज करते हैं तो वोल्टेज क्या मिलता है, कांस्टेंट। एक बात लिखना और भूल गया, it is operated, इसका use he in reverse biased mode only. Zener diode का यूज सिर्फ और सिर्फ जेनर रिवर्स बायस कंडीशन में मिलते हैं। फॉरवर्ड बायस के लिए तो जनरल पर्पज ही यूज करते हैं, रिवर्स बायस थोड़ा एक्चुअली इसकी फैब्रिकेटिंग कॉस्ट महंगी होती है, महंगा बनता है तो कॉस्टिंग ज़्यादा होती है। तो फॉरवर्ड बायस में, क्योंकि forward bias characteristics exactly similar, forward bias characteristics इसकी और इसकी एग्जैक्टली सेम है। ये सस्ता है तो ऑब्वियसली बात है ये यूज़ करेंगे, दोनों में कोई फर्क नहीं। लेकिन रिवर्स बायस में देख तो आ रहा है 70-80 वोल्ट पर उसका रिवर्स बायसिंग ब्रेकडाउन, और आने के बाद क्या हो जाए, फुक जा रहा है, जल जा रहा है, दोबारा यूज ही नहीं कर रहे हो, डिवाइस ही खराब हो गई। इसका रिवर्स ब्रेकडाउन 5 वोल्ट पे आ जा रहा है और कांस्टेंट वोल्टेज मिल रहा है। तीसरी बात, रीयूज कर सकते हो because lattice structuring में कोई डिफॉर्मेशन नहीं हो या diode जला नहीं, सिर्फ क्या किया उसने वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन को फ्री किया है, तो उसकी वजह से उसको रीयूज किया जा सकता है, उसमें कोई स्ट्रक्चरल डिफॉर्मेशन नहीं आ रहे हैं और वोल्टेज क्या मिल रहा है, कांस्टेंट। तो इसको सिर्फ रिवर्स बायस वोल्टेज मोड में ही यूज़ किया जाता है और इसका एप्लीकेशन तभी लिया जाता है जब हमें कांस्टेंट वोल्टेज या किसी भी सेंसिटिव डिवाइस के क्रॉस कांस्टेंट वोल्टेज चाहिए होता है, तो इसको सर्किट में लगाते हैं और इसकी ये सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। ये प्रॉपर्टी अगर आपने याद कर डाली या फिर ये तुम्हें पता है और समझ में आ गई जो मैंने समझा भी दी है, तो आपकी लाइफ बिल्कुल झिंगा लाला हो जाएगी। इतनी बात कंफर्टेबल है बच्चा लोग? इतनी बात कंफर्टेबल है बच्चा लोग? सभी लोग बढ़िया से, एक नंबर, कौनो दिक्कत कौनो समस्या तो नहीं, सब बढ़िया बच्चा, सब भालो। चलिए आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं। <clears throat> चलिए, तो अब है Zener diode as a voltage regulator. अपना सर जो टॉपिक का नाम है Zener diode as a voltage regulator. तो बच्चे ये Zener diode ये एक लगा हुआ है, ये देखो ये diode जो लगा हुआ है ये क्या है, एक Zener diode है। इसके आगे ये डांसिंग वाला ये लगा है, सिंपल <clears throat> comfortable है। अब as a voltage regulator use करना है तो इसको कैसे यूज करेंगे, in a reverse biased. Reverse bias होने मतलब पी साइड को आप negative terminal of the potential से यहाँ पे माइनस लाओगे और यहाँ प्लस लाओगे, तो जब इसकी बायसिंग करोगे तो बैटरी <clears throat> कुछ इस तरीके से आप <clears throat> use करोगे। हायर पोटेंशियल बड़े वाले बैटरी के टर्मिनल को इधर, नहीं नहीं नहीं, छोटे वाले को, छोटे वाले को, ठीक है। तो बैटरी का लोअर पोटेंशियल जो होगा इससे कनेक्ट हो जाएगा, एक वेरिएबल बैटरी लगा दी मान लो। <clears throat> ये अनरेगुलेटेड वोल्टेज आ रहा है, फ्लक्चुएटिंग है ये क्या हो गया बच्चे आपका, रिवर्स बायस मोड में हो गया। रिवर्स बायस में क्या इसके अक्रॉस वोल्टेज कांस्टेंट होगा, इसके अक्रॉस वोल्टेज एग्जैक्टली कांस्टेंट, जो भी जेनर का वोल्टेज हो VZ वो मिलेगा। अब तुम कुछ भी चेंजेस लेके आओगे इस टर्मिनल और इस टर्मिनल के अक्रॉस वोल्टेज क्या रहेगा, हमेशा कांस्टेंट रहेगा, कितना VZ। और इस लोड रेजिस्टेंस जो सेंसिटिव डिवाइस थी उसको तुमने इसके अक्रॉस पैरेलल में कनेक्ट कर दिया। अब इसके अक्रॉस वोल्टेज कांस्टेंट तो इसके अक्रॉस लोड रेजिस्टेंस RL है, तो लोड रेजिस्टेंस के अक्रॉस हमेशा वोल्टेज क्या मिलेगा, कांस्टेंट। और अगर कांस्टेंट वोल्टेज है तो current across load resistance IL, क्या बच्चे करंट को वोल्टेज अक्रॉस रेजिस्टेंस जो जेनर वोल्टेज है अपॉन लोड रेजिस्टेंस RL मिलेगी। ये हमेशा इसके अक्रॉस करंट भी फिक्स हो गई, लोड रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज भी करंट। अब तुम इसमें फ्लक्चुएशन, अब तुम पूछोगे सर इसमें फ्लक्चुएशन मान लो हमने इसको वेरी किया तो होगा क्या, तुम इस वोल्टेज को कितना भी फ्लक्चुएट कर लो, तुम बेटा इस वोल्टेज को कितना भी फ्लक्चुएट कर लो, इसके अक्रॉस वोल्टेज हमेशा कांस्टेंट रहेगा। तो जो भी एक्स्ट्रा करंट होगी, समझो ये करंट ऐसे जा रही है, ये I1 है <clears throat> और ये IL है, ठीक है। <clears throat> तो ये करंट ऐसे जा रही है, फिर ये ऐसे गई तो एक ऐसे भी जाएगी। तुम यहां से करंट IL fix है, IL में जितने भी I1 में चेंजेस होंगे, करंट जितनी भी चेंज करा दो, यहां पे जो भी चेंजेस आएंगे ये वाली करंट हमेशा IL जो है, करंट IL, इसको लिख दिया IL, load के थ्रू जो करंट है ये तो क्या हो जाएगी, कांस्टेंट। ये इसको लिख दिया IZ, ये जेनर के थ्रू करंट है, ये जेनर वाली करंट को क्या लिख दिया IZ। तुम यहां जो भी चेंजेस लाओगे ये I1 भी चेंज होगा और IZ भी चेंज हो जाएगा, लेकिन IL constant होगा। मतलब जो भी करंट बढ़ेगी ये कांस्टेंट रहेगा, because इसके अक्रॉस वोल्टेज हमेशा कांस्टेंट रहना है। और इसके थ्रू करंट तुम कितनी भी चेंज कर सकते हो। जब रिवर्स ब्रेकडाउन वोल्टेज देखो रिवर्स में आ गया तो देखो करंट की वैल्यू तो कई ढेर सारी मिल रही है, करंट कितना भी चेंज कर लो वोल्टेज शिफ्ट नहीं हो रहा। तो यहाँ पे यही कर रहे हैं <laughs> तुम कुछ भी फ्लक्चुएशंस लाओगे इसके अक्रॉस वोल्टेज सेम रहना है, तो लोड इसके साथ पैरेलल में कनेक्टेड, लोड के अक्रॉस वोल्टेज सेम रहना है, तो लोड की करंट भी कांस्टेंट रह रही है। तो लोड एक सेंसिटिव डिवाइस थी जिसके अक्रॉस वोल्टेज और करंट कांस्टेंट मिल गया। अब तुमने प्राइमरी सर्किट में कुछ भी चेंज किए तो ये RS shunt resistance जो है I1, ये भी करंट चेंज होगा। अब अगर इसमें करंट चेंज हुआ तो यहाँ इन दोनों करंट में भी चेंजेस आना चाहिए, लेकिन चूंकि इसके अक्रॉस वोल्टेज कांस्टेंट है तो इसके अक्रॉस जो वोल्टेज है वो भी कांस्टेंट रहेगा, तो इसके अक्रॉस की करंट कांस्टेंट हुई। तो जो भी करंट का चेंजेस आया वो जेनर खुद के थ्रू फ्लो करा लेगा।
जेनर जो भी चेंजेस आएंगे वो हमेशा अपनी थ्रू फ्लो करा लेगा, इसके थ्रू करंट को क्या रहने देगा, कांस्टेंट। तो इस तरह से करंट और वोल्टेज दोनों को, करंट और वोल्टेज, बेसिकली वोल्टेज को कांस्टेंट कर रहा है, करंट तो अपने आप कांस्टेंट हो जा रही है। तो जो भी एक्स्ट्रा करंट आएगी, जो भी चेंजेस आएंगे, वो हमेशा जेनर के थ्रू फ्लो हो जाएंगे। जेनर कितनी भी करंट अपनी थ्रू फ्लो करा सकता है और अपने अक्रॉस वोल्टेज को कांस्टेंट रख सकता है। ये हमें इसकी आईवी कैरेक्टरिस्टिक से पढ़ा था। जब हमने इसको diode बनाया, इसकी वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स को एपरेटस लगा के ट्रेस किया, तो हमें दिखा ये रिवर्स ब्रेकडाउन में जाने के बाद इसमें करंट कितनी भी चेंज कर लो, वोल्टेज चेंज नहीं होना। तो ये बात है, यहाँ पे कुछ भी तुम खुराफात करोगे इसके थ्रू करंट बहुत भयंकर चेंज हो जाएगी, लेकिन रिवर्स ब्रेकडाउन रीजन में diode के क्रॉस वोल्टेज चेंज नहीं होगी। diode के क्रॉस चेंज नहीं हुई तो diode से पैरेलल में लगा है, तो इस लोड के क्रॉस भी वोल्टेज चेंज नहीं होगी। वोल्टेज चेंज नहीं हुई तो करंट, ये तो एक नॉर्मल ओहमिक रेजिस्टेंस है ना, तो V is equal to IR, ये तो ओम्स लॉ फॉलो करेगा because ये ओहमिक रेजिस्टेंस है ये वाला, तो I is equal to VZ by RL, VZ constant तो IL भी रेजिस्टेंस भी कांस्टेंट, तो तुम्हारा <clears throat> current through load constant. तो ये सेंसिटिव डिवाइस को पैरेलल में कनेक्ट करके इसके वोल्टेज और करंट को कांस्टेंट रख सकते हैं। जो भी फ्लक्चुएशन आएंगे जेनर अपने थ्रू फ्लो करा लेगा और डिवाइस अपनी सेफ रखेगा। तो इस तरीके से Zener diode को as a voltage regulator across a sensitive device use किया जाता है। ठीक है बच्चों, तो that's all for today, thank you guys. <clears throat> And बच्चों please do subscribe to Unacademy plus subscription. Unacademy plus subscription को बच्चे यूज़ करने के लिए और लेने का प्लान बना रहे हैं तो प्लीज़ बच्चे आप जो कोड यूज़ करेंगे वहाँ पे ASLIV, ये मेरा सब्सक्रिप्शन कोड है, जिससे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा ASLIV, या फिर मेरे नाम पे एक और कोड है, दोनों में से कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, AMAN, अमन मेरा नाम है, LIVE, Aman live, इससे भी आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके थ्रू आप सब्सक्राइब कर दें अगर आप jee का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो भी, और अगर आप neet का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो भी, दोनों में ही मेरे कोड यूज़ का एप्लीकेबल है, AS live and Aman live. ठीक है बच्चों, और मेरे कोड यूज़ करने के बाद आप unacademy के किसी भी टीचर से पढ़ सकते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ मेरे से पढ़ सकते हैं, आप इनफैक्ट किसी भी कैटेगरी के, मतलब किसी भी टीचर से पढ़ सकते हैं। अगर वो टीचर unacademy पे पढ़ा रहे हैं तो उनके सारे कोर्सेज आप फॉलो कर सकते हैं। जो भी टीचर्स, अगर jee में कोई टीचर पढ़ा रहा है, कोई भी टीचर पढ़ा रहा है, तो आप उनकी क्लासेस कर सकते हैं। ठीक है, अनलिमिटेड एक्सेस है, मतलब ये नहीं है कि आप physics एक लोग से ही पढ़ सकते हैं, physics आप चाहो तो 10 लोग से पढ़ो, केमिस्ट्री चाहो तो 10 लोग से पढ़ो, गणित मैथ्स चाहो तो 10 लोगों से पढ़ो। सिमिलरली फॉर the bio, मतलब कोई भी टीचर अगर unacademy पे है उस कैटेगरी में तो आप उन सबकी सारी क्लासेस को एक्सेस, सारे कोर्सेज का एक्सेस मिल जाएगा। What you have to do is you have to use this code ASLIVE, या फिर मेरा नाम याद है तो अमन लाइव, दोनों में से कोई सा भी क्या कहते हैं आप सब्सक्रिप्शन कोड यूज़ कर सकते हैं और unacademy पे सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट एंड सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है। सिमिलरली फीस भी काफ़ी अफोर्डेबल है, तो <clears throat> काफ़ी कम प्राइसिंग में आपको घर बैठे एक बहुत बहुत अच्छी क्वालिटी एजुकेशन जो कोटा में दी जाती है उसी लेवल के उसी स्टैंडर्ड्स की चीज़ें आपको यहाँ पे घर बैठे मिल जा रही है। ठीक है बच्चों, तब तक के लिए मिलते हैं फिर कल आगे के लेक्चर के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।